नमस्कार, EXAM HAPPY BY JHARKHAND channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों जुड़ चुका हूं मैं यहां पर आप सभी के लिए jtet परीक्षा 2024 के महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर के और उसकी तैयारी को लेकर के। तो आप यदि jtet में 1 से 5 के शिक्षक की तैयारी कर रहे हैं और उसमें परचम लहराना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर दिए हुए सारे प्रश्नों को एक बार हल कर लेना होगा। तो आपको हम बताते चले, यदि jtet में आप 101% सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर JCERT text book के सारे नोट्स और पीडीएफ को देखना कभी भी नहीं भूलेंगे। अभी आपका एडमिशन यहाँ पे चल रहा है, सिर्फ और सिर्फ पाँच सौ रुपये में 100 कैंडिडेट का एडमिशन होगा। उसके बाद जो है यहाँ राशि एक हज़ार रुपये कर दी जाएगी। तो आप अभी अभी ऑफर में जुड़े, यहाँ पर सारे सब्जेक्ट की तैयारी शुरू क-, कर दी गई है। आप सभी अगर 101% स्कोर करना चाहते हैं तो आपके लिए यह सबसे बेस्ट ऑप्शन होगा। हैंड रिटन नोट्स जो कि आपको यहाँ पर सारे राज्यों में जो शिक्षक पात्रता परीक्षा हुई है उसके हल प्रश्न पत्र के साथ साथ यहाँ पर JCERT जो जैक की किताब है उसके मॉडल पर आधारित सारे प्रश्नों का हल करवाया जा रहा है। तो आप सभी यहाँ से जुड़ करके सारे नोट्स और पीडीएफ एक बार देखिए। आपको बता देते हैं, यदि आपको जब भी वीडियो मिले, कभी भी मिले, तो आप यदि क्लास नहीं कर पा रहे हैं, नहीं कर पाए हैं, तो अंतिम समय भी बचा हुआ रहेगा। तो आप यहाँ से 10 दिन का, 5 दिन का समय बहुत ही काफ़ी है, क्योंकि JCERT text book से जो बने हुए नोट्स होते हैं उसमें प्रश्नों की संख्या देखिए बहुत ही कम है और उससे भिड़ने की संख्या बहुत ज़्यादा है। अभी तक आप 2013 या 2016 किसी भी jtet को देखिएगा तो सब प्रश्न किताब से थे, लेकिन लोग किताब से पढ़ते नहीं है, सिर्फ बाजारू किताब को देखते हैं। बाजारू किताब से देखिए आपका कुछ भी होने जाने वाला नहीं है और बाहर का जो टेक्स्ट बुक है उससे भी कुछ नहीं होगा। सिर्फ JCERT का नोट्स, अ, यहाँ पे मिल रहा है, आप इसको खरीद करके एक बार परीक्षा में जाने से पहले अवश्य पढ़ लीजिएगा। सिर्फ चार सौ निन्यानवे रुपये में आप यहाँ से परचेज कर सकते हैं। चलिए देखते हैं महत्वपूर्ण प्रश्न।
हम आपके लिए सामाजिक विज्ञान, किसका? सामाजिक विज्ञान का practice सेट 8 को कंप्लीट करेंगे। सामाजिक विज्ञान का practice सेट 8 को कंप्लीट यहाँ पर करेंगे। इसके पहले यदि आपने सामाजिक विज्ञान का practice सेट 1 से 7 तक नहीं देखा है तो आप सभी को देख लीजिएगा। सभी यहाँ पर महत्वपूर्ण JCERT JAC के किताब के चैप्टर का यहाँ पर मिला जुला अंश आपको करवाया जा रहा है कि आप कितना तैयारी कर पाए हैं। तो जिनका भी तैयारी हो पाया होगा जरूर अपना स्कोर शेयर कीजिएगा कि कितना आपने सही किया। और जो अब तक नए हैं, अभी तक नहीं जुड़े हैं, तो पूरे मन से JCERT JAC की किताब से पढ़ने के लिए, उसका practice सेट बनाने के लिए हमारे साथ अभी कभी जुड़ जाइएगा। सिर्फ और सिर्फ पाँच सौ रुपये में आपको दिया जा रहा है, ठीक है। और यहाँ पर अभी टेस्ट सीरीज भी चल रही है, जो टेस्ट सीरीज में जुड़ना चाहेंगे वो सौ रुपये दे करके जुड़ सकते हैं, ठीक है। चलिए प्रश्न है, हिंदू धर्म का पवित्र धर्म ग्रंथ है भगवत गीता, कुरान, जैन अवस्था या कोई नहीं, ठीक है। तो हिंदू धर्म के लिए जो प्रसिद्ध धर्म ग्रंथ आता है वो होता है भगवत गीता, यहाँ पर जो दिया गया है, ठीक है। अगला प्रश्न होगा आपका, इस्लाम का पवित्र धार्मिक ग्रंथ है, इस्लाम का पवित्र धार्मिक ग्रंथ है भगवत गीता, कुरान, बाइबल या कोई नहीं, ठीक है। तो इस्लाम का जो पवित्र धार्मिक ग्रंथ होता है वो कुरान में समाहित आपको मिलेगा, ठीक है। तो कुरान जो है इस्लाम का पवित्र धार्मिक ग्रंथ हो गया।
इस्लामिक जगत के सबसे प्रथम खलीफा को क्या कहा जाता है? देखिए प्रश्न जो है ना बार बार परीक्षा में रिपीटेड हो रहा है, बार बार रिपीटेड हो रहा है, समझ गए, इसलिए इसको अच्छा से याद कर लीजिएगा। इस्लामी जगत के सबसे प्रथम खलीफा को क्या कहा जाता है? उमर, उस्मान, अबू बक्र या कोई नहीं, ठीक है। तो इस्लामिक जगत के प्रथम खलीफा को अबू बक्र कहा जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न होगा, पांडुलिपि को कहाँ सुरक्षित रखा जाता है? जो पांडुलिपियाँ बनती है उसको कहाँ पर सुरक्षित रखा जाता है, सेफ्टी रखा जाता है? अभिलेखागार में, कपड़ा में, बर्तन में, कोई नहीं, ठीक है। तो पांडुलिपि को जो सुरक्षित रखा जाता है वो रखा जाता है आपको अभिलेखागार में सुरक्षित रहता है ना। वेदों की संख्या कितनी है बताना आपको, वेदों की संख्या कितनी है? एक, दो, तीन, चार। राइट आंसर इसका हो जाएगा चार, वेदों की संख्या चार है। अगला प्रश्न है, सबसे प्राचीन वेद का नाम बतावें। सबसे प्राचीन वेद का नाम ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद या अथर्ववेद, ठीक है। तो सबसे प्राचीन वेद को किसको कहते हैं हम लोग? ऋग्वेद को कहते हैं। किसको कहते हैं? ऋग्वेद को सबसे प्राचीन वेद कहते हैं। उपनिषद की संख्या कितनी है? ये सब संख्या याद कर लीजिएगा, कभी कभी पूछ रहा है, आपका भी एग्जाम हो सके कि आ जाए। इसका राइट आंसर है एक सौ आठ। क्या है? एक सौ आठ। वायु पुराण में झारखंड को किस नाम से जाना जाता है? वायु पुराण में झारखंड को किस नाम से जाना जाता है? मुरंड, मुंड, खोखरा या कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए एक चीज याद रखिएगा, वायु, वायु मुड़ गया, वायु मुड़ गया, बाएं से दाएं अब वायु बहने लगी, तो वायु मुड़ गया तो मुड़, मुड़ गया, मुड़, ठीक है, तो मुरंड कहते हैं, वायु मुड़ गया मतलब मुरंड, इसको याद रखिएगा, ठीक है। तो वायु पुराण में झारखंड को मुरंड के नाम से जानते हैं। अब देखिएगा अगला, विष्णु पुराण में झारखंड को किस नाम से जानते हैं? विष्णु पुराण में झारखंड को किस नाम से जानते हैं? मुरंड, मुंड, खोखरा, कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए याद रखिएगा, विष्णु भगवान मुड में है, विष्णु भगवान मुड में है, मुड, तो विष्णु पुराण में झारखंड को मुंड के नाम से जानेगा। मुंड, मुंड किसमें है? बी में, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अभिज्ञान शाकुंतलम किसके द्वारा लिखा गया? बताना है आपको कि अभिज्ञान शाकुंतलम किसके द्वारा लिखा गया? कालिदास, विशाखादत्त, वाणभट्ट या आर्यभट्ट, ठीक है। तो अभिज्ञान शाकुंतलम के लेखक जो है वो आपको कालिदास जी हैं, ठीक है, कालिदास के द्वारा लिखा गया है। मेघदूत नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? कालिदास, विशाखादत्त, वाणभट्ट या आर्यभट्ट, ठीक है। तो मेघदूत पुस्तक भी आपको कालिदास के द्वारा लिखा गया संग्रहित पुस्तक का नाम है। मुद्रा राक्षस नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? कालिदास, विशाखादत्त, वाणभट्ट या आर्यभट्ट, ठीक है। तो मुद्रा राक्षस के लेखक है विशाखादत्त, और ये प्रश्न रिपीटेड प्रश्न है, ये रिपीटेड प्रश्न है, मतलब बार बार मुद्रा राक्षस को दोहराया जा रहा है, आप लोग इसको एक कड़ी नजर देख लीजिएगा, ठीक है। हर्षचरित नामक पुस्तक की रचना किसके द्वारा किया गया है? कालिदास, विशाखादत्त, वाणभट्ट, आर्यभट्ट, ठीक है। हर्षचरित पुस्तक वाणभट्ट, हर्षचरित किसके द्वारा लिखा गया? वाणभट्ट के द्वारा लिखा गया है।
कादम्बरी नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? कालिदास, विक्रमदास, वाणभट्ट या कोई नहीं, ठीक है। तो कादम्बरी नामक पुस्तक जो है किसके द्वारा लिखा गया है? वाणभट्ट के द्वारा लिखा गया है। कादम्बरी वाणभट्ट के द्वारा लिखा गया है। सैंध समेता के मुहरे अधिकांशतः किसकी बनी होती है? सेलखड़ी, कांचली, गोमेद या चाट पत्थर, ठीक है। तो सैंध समेता के मोहर अधिकांशतः जो है वो सेलखड़ी की बनी होती है। किसकी बनी होती है? सेलखड़ी की। नामक पुस्तक में किस जगह का वर्णन मिलता है? पाकिस्तान, बंगाल, कश्मीर या कोई नहीं, ठीक है। तो राजतरंगिणी नामक पुस्तक में कश्मीर की जगह का उल्लेख किया गया है। अशोक का ज्यादातर अभिलेख किस भाषा में लिखा गया है? प्राकृत भाषा, पाली भाषा, रिजु भाषा या कोई नहीं, ठीक है। तो अशोक का ज़्यादातर अभिलेख जो है वो किस भाषा में? प्राकृत भाषा में लिखा गया है। अगला प्रश्न, अशोक के ज़्यादातर अभिलेख किस लिपि में लिखे गए हैं? अशोक के ज़्यादातर अभिलेख किस लिपि में लिखे गए हैं? ब्राह्मी लिपि, खरोष्ठी लिपि, अरमाइका लिपि या कोई नहीं, ठीक है। तो अशोक के ज़्यादातर अभिलेख जो है वो ब्राह्मी लिपि में लिखी गई है। चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री चाणक्य कौटिल्य के द्वारा लिखी गई पुस्तक का नाम है, लिखी गई पुस्तक का नाम क्या है? गणित, विज्ञान, भूगोल, अर्थशास्त्र, ठीक है। तो चाणक्य या कौटिल्य ने अर्थशास्त्र नामक पुस्तक का उल्लेख किया। मेगास्थनीज के द्वारा लिखा गया पुस्तक का नाम है गणित, विज्ञान, इंडिका या रसायन शास्त्र, ठीक है। तो मेगास्थनीज के द्वारा लिखा गया पुस्तक का नाम इसमें से इंडिका है। मेगास्थनीज कहाँ का राजदूत था? सेल्यूकस, वर्धमान, कलकत्ता या कहीं नहीं। तो सेल्यूकस का निवासी था मेगास्थनीज, सेल्यूकस निकेटर का निवासी था। बौद्ध धर्म के प्रवर्तक थे गौतम बुद्ध, महावीर स्वामी, ऋषभदेव या पार्श्वनाथ, ठीक है। तो बौद्ध धर्म के प्रवर्तक के सेंस में यहाँ पर गौतम बुद्ध आएंगे। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? ठीक है, तो इस राहुल, सिद्धार्थ, महावीर या कोई नहीं। तो गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ? पाँच सौ इकसठ, पाँच सौ बासठ, पाँच सौ तिरसठ या पाँच सौ पैंसठ ईस्वी। तो गौतम बुद्ध का जन्म जो है पाँच सौ तिरसठ ईस्वी हुआ, ठीक है। गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था कहाँ? नेपाल की तराई में, कपिलवस्तु में, लुम्बिनी वन में, सभी में। तो गौतम बुद्ध का जन्म जो है कपिलवस्तु में के निकट नेपाल में जो पड़ता है, नेपाल की तराई में लुम्बिनी नामक गांव में हुआ था, इसलिए इसका राइट आंसर डी सभी होगा। गौतम बुद्ध के पिता का नाम क्या था? सिद्धार्थ, सुदोधन, सुदामा या कोई नहीं, ठीक है। तो गौतम बुद्ध के जो पिताजी थे उनका नाम क्या था? तो उनका नाम आपका सुदोधन था। क्या था? सुदोधन। बौद्ध धर्म का स्थापना किसने किया? गौतम बुद्ध, महावीर स्वामी, ईसा मसीह या कोई नहीं। तो बौद्ध धर्म का स्थापना जो गौतम बुद्ध के द्वारा किया गया। जैन धर्म के संस्थापक कौन थे? गौतम बुद्ध, महावीर स्वामी, ईसा मसीह या कोई नहीं, ठीक है। तो जैन धर्म के संस्थापक जो थे वो आपको वर्धमान महावीर या महावीर स्वामी कह लीजिए। किस धर्म में चौबीस तीर्थंकर हुए? बहुत बारी प्रश्न आया हुआ है। जैन धर्म, बौद्ध धर्म, शैव धर्म, ईसाई धर्म, ठीक है। तो किस धर्म में चौबीस तीर्थंकर हुए? जैन धर्म में। एकदम याद रखिएगा, प्रश्न बार बार रिपीटेड कर रहा है ये। जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे? गौतम बुद्ध, महावीर स्वामी, ऋषभदेव या कोई नहीं। तो जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर जो थे वो आपको महावीर स्वामी थे। कौन थे आपके? महावीर स्वामी थे। सर्वप्रथम आम चुनाव कब हुआ? उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ चौवन, ठीक है। तो सर्वप्रथम आम चुनाव जो यहाँ पर जो सेंस आता है वो उन्नीस सौ बावन ईस्वी का आता है।
स्वतंत्र भारत सोलह बड़े महाजनपदों में विभाजित है, यह जानकारी किस ग्रंथ से मिलती है? बौद्ध ग्रंथ के अंगुत्तर निकाय से, जैन ग्रंथ के भगवती सूत्र से, ए और बी दोनों से, या कोई नहीं, ठीक है। इसका राइट आंसर होगा सी, ए और बी दोनों से हमें जानकारी मिलती है, ठीक है। इसमें से कौन सा महाजनपद में राजतंत्रीय महाजनपद है? मगध, कौशल, वत्स या सभी? इसमें राइट आंसर सभी है, क्योंकि मगध हो, कौशल हो, वत्स हो, ये सभी जो है राजतंत्रीय महाजनपद हैं, ठीक है। उनका नाम नीचे दिया गया है, मगध, कौशल, वत्स, अवंती आदि शक्तिशाली राजतंत्रीय महाजनपद है। वेद शब्द का अर्थ है मोक्ष प्राप्त करना, ज्ञान, विनाश, प्रलय। तो वेद का अर्थ होता है ज्ञानी, ज्ञान होता है, ठीक है। चलिए अगला होता है, वेदों की संख्या कितनी है? वेदों की संख्या कितनी है? तीन, चार, दो, एक। वेदों की संख्या चार है। वेदों की संख्या कितनी है? चार है, ठीक है। सबसे पुराना वेद कौन है? सबसे प्राचीन या पुराना वेद ऋग्वेद है। हाँ, सबसे प्राचीन पुराना वेद ऋग्वेद है। ऋग्वेद में कितने मंडल हैं? नौ, दस, ग्यारह, बारह या कोई नहीं, ठीक है। तो ऋग्वेद में जो है आपका दस मंडल है। ऋग्वेद में दस मंडल है। आ, इसी तरह से आप यहाँ पर सारे प्रश्नों को कवर अप करते रहिएगा, चाहे वो history हो, ज्योग्राफी हो, पॉलिटिकल हो, इकोनॉमिक्स हो या सीडीपी हो या हिंदी, सब कुछ आपको यहाँ पर मिल रहा है। तो सिर्फ और सिर्फ पाँच सौ रुपये में जुड़ करके आप तैयारी कर सकते हैं। वीडियो का अंत तक जुड़े रहें। धन्यवाद।